नरेंदर मोदी बाबारामदेव के यहां मुख्या थिती बन कर आ रहे हैं नरेंदर मोदी की यह मुलाकात नए समिकंड को जनम दे सकती है इस बारे में बात करते हैं आचारिय परमोत कर्शनम जी से के संसमाज इस मिटिंग को किस रूप में देखता है नरेंदर मोदी कल बाबारामदेव के यहां रहे हैं क्या यह मुलाकात नए समिकंड को जनम दे सकती है देखें बाबारामदेव जी और नरेंदर मोदी का रिष्टा वेचारिक रूप से बड़ा गाड़ा है नरेंदर मोदी जी पर हजारों लोगों की हत्या करने कारोप लगा है एक देश में जो परसेप्सन होता ना जैसे इमेज तो कानून की दश्टी से नरेंदर मोदी संभवते बरी हो गए हैं या बरी हो जाएंगे मगर देश की जनता में जो उनकी छबी है मैं ये कहना चाहूँगा कि इस देश में दो नाम ऐसे हैं जिन से देश में देशत फैलती है एक नाम है इंडियन मुझाइदीन का और दूसरा नाम है नरेंदर मोदी जी का दोनों ही नामों से देशत गर्दी की भू हती है जहां तक बाबा राम देव जी के हैं उनके आने का सवाल है तो वैचारिक रूप से दोनों समान है उन पर हजारों लोगों की हत्या कराने का आरोप है और बाबा राम देव जी पे भी भगवान की करपा से अपने गुरू को गायब करने का आरोप है संत समाज का प्रशन है तो नरेंद्र मोदी जी संतों का आशिरवाद लेने नहीं आ रहे हैं मुझे बड़ा दुख हो रहा है यह कहते हुए और हरद्वार के इतिहास में शायद यह पहली बार हो रहा है कि किसी नेता का कि आशिरवाद संतों को प्राप्त होगा नरेंद्र मोदी जी उसमें मुख्यातिति हैं भारत के संतों के प्रति नमन करके उनका आशिरवाद लेने नहीं हा रहे हैं चंद लिफाफे और दक्षणा और धनी संत जो हैं वाबाराम देवजी के हां इकटा होंगे जो आम जनता से दूर हैं तो ये एक अजीब किस्म का कॉकस है जो संत समाज के नाम पर बना हुआ है मुझे नहीं लगता कि नरेंदर मोदी जी संतों का आशिरवाद लेंगे अफसोस के साथ कहना हैं किनरेंदर मोदी जी मा आशिरवाद संतसमाज लेगा अचरी जी अगर बीजेपी नरेंदर मोधी को प्रधान मंतरी के पद पर प्रजेंट करेगी ऐसा नहीं है वो कर चुके हैं उनके पास कोई विकल्प नहीं है लेकिन ये देश गंगा जमनी तहजीब का देश है भावनाओं का देश है प्रेम सदभाब त्याग तपस्या वलदान का देश है करुणा का देश है चमा का और दया का देश है गंगा जमनी तहजीब का देश है और प्रधान मंतरी किसी पाइटी का नहीं होता है नाराजी का होता है प्रधान मंतरी देश का होता है और मैंने ही समझता कि नरेंद्र मोदी इस देश के प्रधान मंत्री बन सकते हैं क्योंकि नरेंद्र मोदी की भाब भंगिमाओं से, उनके चाल चलन से, उनके डायलोग से, उनकी बातों से, उनके स्टाइल से दंब जलगता है अंकार जलगता है और देश का प्रधान मंतरी अहंकारी नहीं, अत्याचारी नहीं, विनम रहोना चाहिए. विनम रहुना चाहिए देखे संत समाज हो या देश का कोई भी वर्ग हो उसमें अलग अलग प्रकार की विचार धाराइं है जो लोग प्रेम सोहार्द मुहबबत की विचारधारा पे चलते हैं वो लोग कभी नहीं चाहेंगे के नरेंद मोदी जी इस देश का प्रधान मंत्री बने जो लोग इस देश को तोड़ना चाहते हैं कुछ लोग हैं जो जिहाद के नाम पे देश को तोड़ना चाहते हैं, और कुछ लोग हैं जो हिंदुत के नाम पे देश को तोड़ना चाहते हैं, हिंदुस्तान की आजादी में हिंदूों के साथ मुसल्मानों का भी खून शामिल है, अगर भगत सिंग, सुकदेव, राजग जुरू कुफासी पर लटकाया गया, तो अश्वा खुलना कहां को भी पासी पर लटकाया गया। अगर आशाराम त्यागी शहीद हुए पाकिस्तान की लड़ाई में, तो वीर अब्दुलहमीद भी शहीद हुआ है। सवाल है देश का सवाल एक आदमी का नहीं है एक पाईटी का नहीं है देश में आग लगा करके अगर किसी को कुरसी मिल जाए तो किया यह देश के लिए अच्छा होगा मुझे नहीं लगता कि सभी संत नरेंद्मोदी का समर्थन करेंगे क्योंकि इस देश के संत इस देश के हैं, किसी राजनेतिक पार्टी की गुलाम नहीं है, चंद राजनेतिक पार्टी उन्हें संतों का बड़ा दोहन किया है, कभीराम के नाम पर, शिलाओं के नाम पर, खडाओं के नाम पर, मैं नाम नहीं लेना चाहता, लेकिन सभी जानते ह कुछ लोग मानते हैं कि मोड़ी बीजेपी से ज्यादा बड़े हो गए है तो संसमाज इस को इस बारे में क्या है कि मोधी जितने थे उतने ही है BJP चोटी हो गई है कि BJP के हाथ में नरेंद्र मोधी नहीं है आरेंद्र मोधी की कठपुतली BJP और RSS है हुआ अडवानी यह बने हो गए एक सुस्मा जी का कोई वजूद नहीं बचाया है राजनाज सिंग नाम कि अद्ध्यक्षा है जब राजनास सिंग जी नरेंद्र मोधी एक साथ बैठ से हैं तो उनकी भाब भंगिवाओं से जहलकता है कि जैसे नरेंद्र मोधी राजा की तरह बरताब करते हैं यह सब चाकर की तरह रहते हैं इनके हाथ में नहीं नरेंदर मोदी जैसे चाह रहे हैं मूवेंट कर रहे हैं मूव कर रहे हैं और यह सोची समझी रणनीती है लेकिन मुझे ऐसा लगता है कि नरेंदर मोदी इस देश के प्रधान मंतरी नहीं हो पाएंगे यह थे आचारिय प्रमोत कर्श्रम जी जिनकी बातों को आपने सुना नरेंदर मोदी बाबारामदेव के यहां आ रहे हैं भले नई समी करणों को दस तक दे रहे हूं लेकिन संसमाज का एक बड़ा हिस्सा मानता है कि नरेंदर मोदी यहां आशिरवाद लेने नहीं बलके संत लगता है कि मोदी के लिए दिल लिया भी दूर है अर इद्वार से अमरेशफट के साथ राव शफात अली शिरी नियूज